आई टी आई गोल चेनल में आप लोग का पुना स्वागत है आज हम लोग एक क्वेस्चन को सोल्व करेंगे जो कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है SCBT एक्जाम 2023 में एक क्वेस्चन पूछा गया था जो कि पलंबर टेट से रिलेटेड है तो बहुत सारे बच्चे जानकारी के अवहाब में एक्जाम में फेल कर जाते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को कुछ टिप्स और किस तरह से इस परसन को सोल्व करें इसके बारे में जानकरी दी जाएगी तो बीना skip किये हुए पूरा वीडियो का आप लोग अबस्य देखें तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सीख लेते हैं इस क्वेस्चन का एंसर जैसा कि एक नमबर क्वेस्चन में दिया हुआ है मतलब नीचे में ये प्लान दिया हुए आपको इस प्लान में सेनेटरी फिटिंग आप लोग को दिखाना जो की एकदम सिंपल है यदि आपने बुक्स को परहा होगा इसके सेंबोल के बारे मजानकारी होगी तो बिल्कुल ये बीस नमर का क्वेस्चन हैं आप सोल्ब कर पाते हैं बट किसी कारण से आपने ध्यान नहीं दिया साथ ही क्वेस्चन में कह रहा है और सबसे पहले देख लेते हैं सेनेटरी फिटिंग क्या चीज है इसके बारे में जानकारी हम लोग प्राप्त कर लेते हैं चली आप लोग के इलिए मैं यहां पे रखावा हूं यह सेनेटरी फिटिंग है जो की खास करके डाइनिंग हॉल बाथरूम में यूज किया जाता है तो यहां पे आपको देखना है कि किस तरह से इसको हम लोग यूज करें तो यहां लिविंग रूम आप देख रहे हैं य नहीं परτά सेम्बल बना के दिखा देते हैं इसका तो यह 20 नमर आपका किलियर हो जा रहा है लिविंग रूम में यूज कर सकते हैं हम Also i यहां पर एक दो तीन चार बहुत सारे दिए हुए हैं इसमें से कोई एक सिंग के यूज़ करके दिखा सकते हैं वहां पे बातरूम में है, वहां पे आप टॉयलेट को दिखा सकते हैं, कीचेन है, वहां पे भी सिंखिय की ज़रौत परेगी, तो इसका सिर्फ आपको दो-तिन जगहा, फीगर को बना देना है, और साइडमि tür ऑसी का करगा देना यह आपका पहला question का answer यहां से clear हो जाता है दूसरा question के हम लोग बात करते हैं आगे चलते हैं यहाँ पे draw the front view, side view and top view in the first angle projection for the object shown below मतलब इसको देख कि आपको first angle projection में इसका front view, side view और top view बना देना था जो की 30 नमर का questions है और बहुत ही आसान सा isometric projection दिया गया है यदि आपको जानकारी रहे, इसको बनाने का तरीका मालूम रहे तो यह बनाना बहुत ही आसान है और आप 30 नमर को आराम से प्राप्त कर सकते हैं यहाँ पे आपको सबस्प्रतम इस isometric projection को समझना होगा इसमें front के सामने से front में क्या हमें दिखता है, side में हमें क्या दिखता है और top में हमें क्या दिखता है तो front जब भी आप देखें तो दो चीज फोकस करें कि इसका लंबाई कितना है और इसका उंचाई कितना है front मतलब लंबाई और उंचाई ये दो चीज आपको देखने है इसके अंतरगत आपको इसका figure को draw करना है इस तरफ से देखने के बाद side में आप इसकी फिर चवराई और उंचाई को ध्यान देंगे दो चीज को top view जब आप plan करेंगे तो इसमें लंबाई और चवराई को ही ध्यान देंगे इसकी उंचाई इसमें छुप जाती है तो इस view को बनाने के लिए हम पुरा view बना के आपको दिखा रहे हैं already जो की बहु के माधिम से देख लेते हैं यहां मैंने बना के दिखा दिया आपको समझने के लिए वीडियो बरा नहों इसके लिए front view में आप देखिए सिर्क इतना आपको बनाना था जो की बहुत ही आसान है यहां पे यह position जो आप देख रहे हैं जहां पे मेरा cursor है उसको दिखाने के ल दिया है साथ में dimension हमें proper लिखना है जो dimension है proper लिखना है front view हम बना रहे हैं तो front view हमें पूरा लिखना है तो simple यह front view बन जाता है इसी परकार यहां पर आप देख सकते हैं side view हमने draw किया है front के just इस तरफ यह side view हमारा है और question में यदि हम लोग side view देखते हैं तो देखे side view में आपका इस तरह से यह surface दिखेगा यह surface दिखेगा और यह surface इतना हमें बनाना था जानकारी के अवहाब में आप नहीं बना पाते हैं और exam में fail कर जाते हैं और आपका समय बरवाद हो जाता है इससे बसने के लिए आप practice करें और साथ में वीडियो अबसे देखें तो यह देखिए side view में आप लोग को सिर्फ इतना बनाना था sketch आप वीडियो को pause करके इसकी practice कर सकते हैं इसी परकार आगे हम लोग चलते हैं top view यहाँ पे देख रहे हैं यह उपर वाला portion यह वाला portion और यह वाला portion यह तीन portion को आपको देखना है और समझ लेना है यहाँ पे हमने top बनाया है जो की ध्यान रहे हमारा यह first angle projection है तो top हमारा front के नीचे आएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं top view का designing किस तरह से करना है बिलकुल ध्यान रहे मैं इसको थोड़ा सा छोड़ा करके दिखा रहा हूँ आपको front view और side view हर हमेशा आपस में दोनों का height बराबर रहेगा और एक ही horizontal plane पर बनेंगे यदि आप top view बना रहे हैं first angle में तो यह front के just नीचे बनेगा 90 degree नीचे इसको ज़रा सा भी आप दाएं या बाएं ना करें और साथ में symbol of projection बनाना जरूरी है उसके बाद नीचे में आप लिख सकते हैं notes और dimensions आड़ी ने इमें इतना काम यदि आप करते हैं तो 100% आप exam में अच्छे नमर से पास करेंगे मैंने विडियो बना दिया है आप लोगों समझने के लिए और आप लोगों पाउज करके question को भी आप ले सकते हैं और साथ में इसको practice कर सकते हैं तो एक छोटा सा ये विडियो है और ये इस प्रकार का विडियो आप लोगों मिलते रहेंगे जो कि exam आने ही वाला है कुछ दिन के बाद exam आपका होगा तो exam में आपको फाइदा देगा और बनाते समय बिलकुल मैं दुबारा कह रहा हूँ इसको जरा सा आप ध्यान दें ये दोनों views फर्स्ट एंगल में बने हुए हैं इसलिए top view नीचे दिख रहा है यदि ये थर्ड एंगल में बनेंगे तो उसका कुछ बनाने का तरीका और होगा सेंबल और प्रोजेक्शन भी चेंज होगा सेंबल और प्रोजेक्शन कैसे बनाना ये आप देख सकते हैं कोई भी आपको दिक्कत हो कॉमेंट आप कर सकते हैं कोशिस करेंगे कि आपके कॉमेंट का जवाब हम दे दें तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो अगली कलस्मी